अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपकी उर्दू टीचर ज़ाहिदा मैम हूँ। आज जो बेटा हमारा उन्वान है वो है पिया। पिए से पतंग। पिए से क्या आता है बेटा? पतंग। शाबाश। प्यारे बच्चों, ये जो पिया है हरूफ तहजी का तीसरा हरफ है। ये बेटा हम यहाँ पे पहले दो नुक्ते डालते हैं, इसको यहाँ पे पेंसिल, इस नुक्ते पे पेंसिल लेते हैं, फिर ऐसे करो, यहाँ पे पेंसिल को क्या करना है बेटा? घुमाना है, करो करना है, फिर यहाँ से ऊपर जाना है। ये है पिए की शक्ल। और पिए के नीचे कितने नुक्ते होते हैं? तीन। शाबाश। पहले दो, फिर नीचे की तरह एक, हो, यहीं पे होते हैं तीन नुक्ते। हमने बेटा पढ़ा पिए से पतंग। क्या हमने पढ़ा पिए से क्या आता है? पतंग। क्योंकि ये जो पिए पतंग है, पतंग का पहला हरूफ क्या है? वो है पिए। अब देखिए यहाँ पे भी है पिए के तीन नुक्ते। शाबाश। जिसके नीचे तीन नुक्ते होते हैं वो क्या होता है? वो क्या होता है? पिया। वो कौन सा हरफ होता है? वो होता है पिया। हमने बेटा ये पढ़ा पिए से पतंग। चलिए बेटा अब हम लिखते हैं कि पिए कैसे लिखते हैं। यहाँ पे मैंने दो नुक्ते डाले, आप देखिए यहाँ ऊपर पिए लिख के हैं, यहाँ पे नीचे तीन नुक्ते, यहाँ पे भी पिया, नीचे तीन नुक्ते, यहाँ पे भी ऐसी शक्ल बना के हैं और नीचे क्या है? तीन नुक्ते। अब बेटा मैंने यहाँ पे दो नुक्ते डाले हैं। पह, पहले मैं इनको छोटी छोटी लाइन्स दूंगी यानी ट्रेस करने के लिए। हाँ, आप बेटा यहाँ पे लोगे पेंसिल, फिर ऐसे करो, यानी पेंसिल को ऐसे घुमाना है यहाँ पे ऊपर, और नीचे कितने नुक्ते डालोगे? तीन। कितने डालोगे? एक साथ तीन, तीन। शाबाश। अब यहाँ पे लिखना है क्योंकि ऊपर लिख के है ना, हम भी इसी के नीचे लिखेंगे। शाबाश। ऐसे ही देंगे यहाँ पे, इन लाइन को आप मिलाओगे, बन गया हमारा पिया। और नीचे कितने नुक्ते डालोगे? तीन। शाबाश। अब है यहाँ पे भी, शाबाश, ऐसे ही लाइन्स दोगे आप, छोटे छोटे लाइन्स। अब इसके ऊपर क्या करोगे? ट्रेस, यानी इन लाइन को मिलाना है। शाबाश। इस नुक्ते से लेकर इस नुक्ते तक। नीचे कितने नुक्ते डालोगे? तीन, है ना? ठीक। पहले दो, फिर इसी के नीचे एक, बन तीन। क्या बन गया हमारा पिया। अब बेटा मैं यहाँ पे दो नुक्ते डालूंगी, यहाँ पे पे, इस नुक्ते पे पेंसिल लूँगी और फिर पेंसिल ऐसे घुमाना है, करो करना है यहाँ पे, फिर यहाँ पे ऊपर, और नीचे कितने नुक्ते डालोगे? तीन। वेरी गुड। यहाँ पे भी दो नुक्ते, नीचे कितने नुक्ते डालोगे? तीन। बन गया पिया। शाबाश। यहाँ पे भी ऐसे ही बन गई ऐसी शक्ल, पिया की शक्ल। नीचे कितने नुक्ते डालोगे? तीन। वेरी गुड।
यहाँ पे भी बेटा ऐसे ही नीचे तीन नुक्ते। अब यहाँ पे एक ही नुक्ता डालो और इसी नुक्ते पे लिखो। शाबाश। और नीचे कितने नुक्ते डालोगे? तीन। शाबाश। लाइन पे लिखना है, शाबाश। और नीचे तीन नुक्ते डालने हैं। ये जो हमारा पिया है, इसके नुक्ते होते हैं नीचे कितने? शाबाश, तीन नुक्ते होते हैं इसके नीचे। मुझे उम्मीद है आपको अच्छे से समझ आया होगा। अल्लाह हाफिज़।